सेवन्थ क्लास सुमध्यान्हम नमो नमः। बच्चों, आज हम कारक के बारे में सीखेंगे कि कारक किसे कहते हैं। कारक का हमारे संस्कृत में बहुत प्रयोग है, क्योंकि जब तक हमें कारक का ज्ञान नहीं होगा तब तक हम संस्कृत बोलना नहीं सीख सकते, संस्कृत में वाक्य बनाना नहीं सीख सकते। कारक हमारे यहाँ आठ प्रकार के होते हैं। जैसे विभक्तियाँ आठ होती हैं, वैसे कारक भी आठ होते हैं, ठीक है। वैसे मुख्य रूप से विभक्तियाँ सात होती हैं। जो संबोधन विभक्ति है वो प्रथमा विभक्ति का ही रूप होती है, ठीक है। तो अब हम कारक के बारे में जानते हैं। पहले तो हम इसको उच्चारण करना सीख लेते हैं। आइए मेरे साथ आपने उच्चारण करना सीख सीखना है। जैसे मैं बोलूँगा वैसे ही आपने इसको उच्चारण करना सीखना है। तो कारक का उच्चारण करना सीखिए। आपने ऐसे बोलना, प्रथमा कर्ता ने, द्वितीया कर्म को, तृतीया करण ने के द्वारा, चतुर्थी संप्रदान के लिए, पंचमी अपादान से अलग होने के लिए, षष्ठी संबंध का के की, सप्तमी अधिकरण में पे पर, संबोधन संबोधन हे अरे भो। इस प्रकार से आपने इसका उच्चारण करना है, ठीक है। फिर से सुन लीजिए। प्रथमा कर्ता ने, द्वितीया कर्म को, तृतीया करण ने के द्वारा, चतुर्थी संप्रदान के लिए, पंचमी अपादान से अलग होने के लिए, षष्ठी संबंध का के की, सप्तमी अधिकरण में पे पर, संबोधन संबोधन हे अरे भो। अब ये कारक होते हैं, तो कारक के अलग अलग चिन्ह हैं। प्रथमा विभक्ति का कारक है कर्ता, ठीक है। द्वितीय विभक्ति का कारक है कर्म, तृतीया विभक्ति का कारक है करण, और चतुर्थी विभक्ति का कारक है संप्रदान, पंचमी विभक्ति का कारक है अपादान, षष्ठी विभक्ति का कारक है संबंध, सप्तमी विभक्ति का कारक है अधिकरण, और संबोधन विभक्ति का कारक है संबोधन, ठीक है। अब जो ये सात आठ कारक हैं, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन, ये जो आठ कारक हैं, इन कारकों के अलग अलग चिन्ह हैं। कर्ता जो प्रथमा कारक है उसका चिन्ह है ने, द्वितीय कारक कर्म का चिन्ह है को, तीसरे कारक करण का चिन्ह है ने के द्वारा, चतुर्थ कारक संप्रदान का चिन्ह है के लिए, अपादान पंचम कारक अपादान का चिन्ह है से अलग होने के लिए, सम षष्ठ कारक संबंध का चिन्ह है का, के, की। सप्तम कारक अधिकरण का चिन्ह है मे, पे, पर। संबोधन कारक संबोधन का चिन्ह है हे, अरे, भो। अर्थात जब ने यह अर्थ आता है तो कर्ता का प्रयोग, कर्ता कारक का प्रयोग होता है। जब को अर्थ आता है तो कर्म कारक का प्रयोग होता है। जब ने या के द्वारा अर्थ आता है तब करण कारक का प्रयोग होता है। जब के लिए यह अर्थ आता है तो संप्रदान कारक का प्रयोग होता है। जब से या अलग होने के लिए अर्थ आता है तो अपादान कारक का प्रयोग होता है। जब का, के, की यह अर्थ आता है तो संबंध कारक का प्रयोग होता है। जब मे, पे, पर यह अर्थ आता है तो अधिकरण कारक का प्रयोग होता है। और जब हे, अरे, भो यह का अर्थ आता है तो संबोधन कारक का प्रयोग होता है। ठीक है, तो आपने इस का इसको अपनी कॉपी में उतार लेना है और इसको आपने याद कर लेना है। ये याद करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप संस्कृत में वाक्य बना सकते हैं। अगर आपको कोई हिंदी में वाक्य मिलता है और उसको वाक्य को अगर आपने संस्कृत में बनाना है हिंदी वाक्य को, तो आपको कारक का ज्ञान होना अति आवश्यक है। इसलिए इन कारकों को आप लिख लीजिए और याद भी करें। धन्यवाद।